उपमुख मंतरी का दौरा एक बार फिर हुआ निरस्त भाजपाईयों वा सुप्चिंतकों में एवं समर्थकों में छाई मायूसी जिला प्रिशासन वा भाजपानेताउं की तैयारी रही धरी की धरी तो दोस्तो नमस्कार मैं रिशाद अली और आप देख रहे हैं यूपी खबर हमारी दुनिया तो दोस्तो खबर जानने से पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें इस खबर को लाइक करें शेयर करें कमेंट करें और देखते रहें यूपी 6-10 पर्यूद के जनपत फरुकावाद का जिले में तैयारियां बड़े जोरों पर थी परन्तु जिला प्रिशासन और पार्टी के पतादिकारियों की समस्त तैयारियां धरी की धरी रह गए क्यूंकि उप मुख मंतरी के केशा परसाद मौरिया का जनपत आगमन वाला कारिकरम एगवार फिर निरस्त हो गया है जिससे पार्टी के कारकरताओं में माय उसी छा गई है आपको बताते चलें कि बीते 26 अगस्त को उपमुखमंत्री केशा परसाद मौरिया का जनपद में आगमन निर्धारित हुआ था परन्तु अचानक किन ही कारणों के चलते उनका दोरा रद्ध हो गया एक बार फिर भाजपा के समर्तकों में खुशी की लहर दोड़ गई जब पता चला कि आगामी 15 सितंबर को उपमुखमंत्री केशा परसाद मौरिया का जनपद आगमन का कारिकरम लगा है जिसको लेकर जिला पर शासन बाजपा पादादिकारियों की तैयारियां बड़े जोरों पर थी परन्तु मंगलवार शाम को इस ख़वर ने एक बार फिर भाजपा समर्तकों में मायूसी च्छा गई जब पता चला कि उपमुखमंत्री का दोरा निरस्थ हो गया आपको बताते चलें कि उपमुखमंत्री का कारिकरम अब फरुकावाद की जगा जनपत सुल्तानपूर में रहेगा तो दोस्तों जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे यूपी शक्तर नियूद क्यूंकि हम जल्द लोटेंगे किसी दूसरी ख़वर में तब तक के लिए मैं आपका दोस्त इरशाद अली जय हिंद